परिचय विदिका के प्रश्न का उत्तर देने के लिए अनवेशा ने त्रीकोन मिती का उप्योग किया है। इस पार्ट में आप एक त्रिभुच के कोणू और उसकी भुजाओं के बीच के सब्मंधों के बारे में सीखेंगे। उद्धिश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। कोणों के त्रीकोन मितीय अनुपातों को परिभाशित करना। विशेश कोणों के त्रीकोन मितीय अनुपातों का परिकलन करना। पूरा कोणों के त्रीकोन मितीय अनुपातों की गरना करना। त्रीकोंड मिती की उत्पत्ति त्रीकोंड मिती शब्द की व्यत्पत्ति दो ग्रीक शब्दों से हुई है। त्रीकोंड कार्थ है त्रिभुज और मिती कार्थ है माप। इस प्रकार त्रीकोंड मिती गणित की एक शाखा के अंतरगत आती है। जुग एक त्रिभुज के कोणों और भुजाओं के मध्धे संबंध दर्शाती है। मिस्र और कस्तियों के लोग खगोलिय अध्ययन के लिए त्रीकोण मिती का उपियोग करने वाले सबसे पहले थे। ग्रीक खगोल शास्त्री तथा गणी तक के हिपपारकस ने पहली त्रीकोण मितीय तालिका को संकलित किया था। इसी वज़ा से उन्हें त्रीकोण मिती का जनक माना जाता है। त्रीकोण मितीय अनुपात आईए त्रीकोण मितीय अनुपातों के साथ त्रीकोण मिती के लिए अपना परिचै शुरू करते हैं। हम निम्न करेंगे। त्रीकोण मितीय अनुपातों के रूप में कोणों को व्यक्त करेंगे। एक जैसे त्रिभुजों के त्रिकोंड मितिय अनुपातों की तुलना करेंगे तथा उधारणों को हल करेंगे। त्रिकोंड मितिय अनुपातों के रूप में कौंड। त्रिभुज X, Y, Z को देखें, जो Y पर सम कौंड है। कौंड X और Z दोनों नियून कौंड हैं। X, Y कौंड Z की सम्मग भुजा है। Y, Z कौंड Z की सनलगन भुजा है। X, Z कर्ण है। आए, अब त्रिभुज X, Y, Z की भुजाओं के अनुपातों के रूप में कौंड Z के विभिन मापों को व्यक्त करते हैं। कौंड Z का साइन बराबर साइन Z बराबर सम्मग भुजा बटे कर्ण। कौंड Z का कोजाइन बराबर कौज Z बराबर सनलगन भुजा बटे कर्ण। कौंड Z का टेंजेंट बराबर 10Z बराबर सम्मग भुजा बटे सनलगन भुजा। कोण Z का कोजकेंट बराबर कॉजक Z बराबर एक पटे साइन Z बराबर कण पटे संभुग भुजा, कोण Z का सीकेंट बराबर सेक Z बराबर एक पटे कॉज Z बराबर कण पटे सनलगन भुजा, कोण Z का कॉंटेंजेंट बराबर कॉड Z बराबर एक बटे टेन Z बराबर सलगन भुचा बटे सम्मुख भुचा एक कोण को व्यक्त करने के लिए ग्रीक अक्षर ठीटा का उप्योग किया जाता है इसलिए साइन Z को साइन ठीटा के रूप में लिखा जा सकता है इसी प्रकार कॉज Z बराबर कॉज थीटा, टेन Z बराबर टänner थीटा, कॉज X Z बराबर कॉज 1 थीटा, सेक Z बराबर सेक थीटा, कॉड Z बराबर कॉड थीटा सम्रूप तरिभूजों के त्री कोण में ये अनुपाद दो त्रिभुज ABC और DEF लेते हैं कोण A बराबर कोण D, कोण B बराबर कोण E, कोण C बराबर कोण F अता त्रिभुज की समानता की AAA कसोटी से त्रिभुज ABC त्रिभुज DEF के समान है इसलिए दो त्रिभुजों की संगत भुजाएं समानुपाती हैं इस प्रकार ये स्पस्थ है कि एक त्रिभुज की भुजाओं को बदलने से त्रिकोण मितिय अनुपात नहीं बदलता जब तक की उसके कोणों को ना बदला जाए उधारन त्रीकोंड मितिय अनुपात के बारे में हमारी समझ को सशक्त बनाने के लिए आईए कुछ उधारण देखते हैं यह दिया गया है कि त्रिभुज A, B, C में B समकोंड है कॉस A बराबर 5 बटे 13 है अन्य त्रीकोंड मितिय अनुपात ग्यात कीजिए कॉस A बराबर A, B बटे A, C बराबर 5 बटे 13 इसका मतलब है कि भुजाएं A, B और A, C 5 बटे 13 के अनुपात में हैं अता हम कह सकते हैं कि A, B बराबर 5, A और A, C बराबर 13, A जहां A एक धनात्मक संख्या है पाइदागौरस प्रमय के अनुसार ये इस प्रकार है आईए अब अन्ने त्री कोण मितिये अनुपातों का मान ग्याद करते हैं एक समकोण त्रिभुज PQR लेते हैं निम्न लिखित का मान ग्याद कीजिए पाइदागौरस प्रमय के अनुसार ये इस प्रकार है विशेश कोणों के त्री कोण मितिये अनुपात त्री कोण मितिये अनुपात को समझने के बाद आईए अब हम निम्न की करना करते हैं 30 डिगरी के त्री कोण मितिये अनुपात 60 डिगरी के त्री कोण मितिये अनुपात 45 डिगरी के त्री कोण मितिये अनुपात 60 डिगरी के त्री कोण मितिये अनुपात 90 डिगरी के त्री कोण मितिये अनुपात तीज डिगरी के त्री कौन में तिये अनुपात आईए सम्भाहु त्रिभुज X, Y, Z लेते हैं जहां X, Y बराबर Y, Z बराबर X, Z बराबर S है कौन X बराबर कौन Y बराबर कौन Z है आईए अब हम शीर्ष X से भुजा Y, Z को T पर काटने वाला एक लंब खीशते त्रिभुज X, Y, T और X, Z, T में X, T बराबर X, T है जोकी समान भुजा है X, Y बराबर X, Z है जोकी दिया हुआ है और कौन X, T, Y बराबर कौन X, T, Z जोकी समकौन है इसलिए RHS सरवांग समता द्वारा तिर्भुज X, Y, Z और तिर्भुज X, T, Z सरवांग सम है इसलिए कौन Y, X, T बराबर कौन Z, X, T बराबर 30 दिक्री के है Y, T बराबर Z, T बराबर 1, S बटे 2 है पाइथागोरास प्रमय के अनुसार त्रिभुज X, Y, T में निम्न इस प्रकार है साथ डिग्री के त्री कौन में तिये अनुपात पुना समभाहु त्रिभुज X, Y, Z लेते हैं याद रहे कि X, Y बराबर Y, Z बराबर X, Z बराबर S है कौन X बराबर कौन Y बराबर कौन Z है शीर्ष X से एक लंब Y, Z खीचा जाता है जो भुजा Y, Z को T पर काटता है त्रिभुज X, Y, Z और त्रिभुज X, T, Z सर्वांसम है इसलिए Y, T बराबर Z, T बराबर 1S बटे 2 है पाइथागोरास प्रमय के अनुसार इस प्रकार है पैंतालीस डिगरी के त्रीकोन में दिये अनुपात सम कोन सम द्वी बाहू त्रिभुज X, Y, Z लेते हैं X, Y बराबर Y, Z बराबर S है कोन Y बराबर 90 टिक्री है कोन X बराबर कोन Z बराबर 45 टिक्री है पाइथागोरास प्रमय के अनुसार इस प्रकार है पाइथ की शुरुवात में वेदिका और अनुवेशा की चर्चा याद कीजिए यहां दिखाया गया है कि अनुवेशा ने किस तरेके से भवन की उचाई ग्याद की थी इस प्रकार भवन की उचाई 10 मेटर है शुने डिगरी के त्री कोण में तिये अनुपात समकोण त्रिभुज X, Y, Z लेते हैं धीरे धीरे कोण Z की माप को कम करते हैं आप देख सकते हैं कि X, Z बाइं तरफ खुमती है तथा आड़ी होती जाती है जब कोण Z की माप शुने डिगरी तक घटाई जाती है तब X, Z, Y, Z से मिल जाती है और X, Y की लंबाई शुने हो जाती है आईए हम देखते हैं कि त्री कोण में तिये अनुपातों के मान क्या होंगे 90 डिगरी के त्री कोण में तिये अनुपात सम कोण त्री भुज X, Y, Z लेते हैं कोण Z की माप को धीरे धीरे बढ़ाते हैं आप देख सकते हैं कि X, Z दैं तरव खुमती है तथा खड़ी होती जाती है जब कोण Z की माप को 90 डिगरी तक बढ़ाया जाता है तो X, Z, X, Y से मिल जाती है तथा Y, Z की लंबाई शूनने हो जाती है आईए हम देखते हैं कि त्री कोण मितिये अनुपातों के मान क्या होंगे इसलिए 10, 90 डिगरी आप परिभाशित है आईए हम एक तालिका में अपने अभ्यास को दर्शाते हैं पूरा कोणों के त्री कोण मितिये अनुपात दो कोणों को पूरा कहा जाता है यदि उनकी मापों का योगफल 90 डिगरी के तुल्ले हो त्रिभुज X, Y, Z लेते हैं जो Y पर समकोण है कोण X जमा कोण Y जमा कोण Z बराबर X वस्टी डिगरी कोण Y बराबर नपे डिगरी कोण X जमा कोण Z बराबर X वस्टी डिगरी घटा नपे डिगरी बराबर नपे डिगरी कोण X बराबर 90 degree घटा कोण Z या केवल X बराबर 90 degree घटा Z आईए सबसे पहले कोण Z के लिए त्री कोण मित्य अनुपात की सूची बनाएं आईए अब कोण X के लिए त्री कोण मित्य अनुपात की सूची बनाएं आये सबसे पहले अपन अवलोकन तयार करते हैं तथा प्रशनों को हल करने के लिए उसका उप्योग करते हैं सैग 21 डिक्री कौस एक 89 डिक्री को हल करें। सेग 21 डिक्री बराबर कॉज एक 90 डिक्री घटा 21 डिक्री बराबर कॉज एक 89 डिक्री इसलिए सेग 21 डिक्री कॉज एक 89 डिक्री बराबर कॉज एक 89 डिक्री बराबर कॉज एक 89 डिक्री बराबर कॉज एक 89 डिक्री आईए अब उसी प्रश्न को अलग विधी से हल करते हैं कॉज एक 89 डिगरी बराबर सेक 90 डिगरी घटा 89 डिगरी बराबर सेक 21 डिगरी इसलिए सेक 21 डिगरी कॉज एक 89 डिगरी बराबर सेक 21 डिगरी बराबर सेक वर्ग 21 डिगरी आई ये एक और प्रश्न को हल करने का प्रयास करते हैं यदि 10 A वर्ग बराबर कौट 90 डिक्री घटा 25 डिक्री कोण A की माप ग्याद कीजिए 10 A वर्ग बराबर कौट 90 डिक्री घटा A वर्ग इसलिए 10 A वर्ग बराबर कौट 90 डिक्री घटा 25 डिक्री को इस प्रकार भी लिखा जा सकता है इसका तात पर है कि 90 गटा एवर्ग बराबर 90 गटा 25 डिक्री दूसरे शब्दों में एवर्ग पराबर 25 डिक्री एपराबर 5 डिक्री क्या आप जानते हैं? महासागरों में जुहार की उचाई और खगोलिये पिंडों के बीच की दूरी ग्याद करने के लिए त्रीकून मिति का उप्योग किया जाता है त्रीकून मितिये अनुपाद को याद करने के लिए S-O-H-C-A-H-T-O-A एक लोग प्रिये इसमरण युक्ति है इसका मतलब साइन अपोजिट अपॉजिट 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 है यानि जया समुख बटे कर्ण, कोज्या सनलगन बटे कर्ण, स्पर्श जया समुख बटे सनलगन है शब्द कोजाइन आरे भट द्वारा प्रियुक्त इसके संस्कृत प्रतिरूप कोटिज्या के जैसे लगता है आधी जया को निरूपित करने के लिए शब्द साइन, आरे भट द्वारा, प्रियुक्त जीवा, अथ्वा, जया की लेटिन अनुवा से निकला है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं एक संकोंड त्रिभुज में नियून कोणों के त्रीकोंड मित्य अनुपात विशेश कोणों के त्रीकोंड मित्य अनुपात जैसे 0 डिगरी, 30 डिगरी, 45 डिगरी, 60 डिगरी और 90 डिगरी पूरा कोणों के त्रीकोंड मित्य अनुपात झाल झाल